BPSC TRE 3 की घोषणा की जा चुकी है और ऐसे में फरवरी के महीने में और मार्च के महीने में परीक्षा लेकर परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। अध्यक्ष Atul Prasad हैं। सर, इतनी जल्दी जल्दी घोषणा हुई है, अगस्त में पहले परीक्षा होने वाली थी।
हाँ, अगस्त में परीक्षा होने वाली थी और वो परीक्षा अभी भी होगी अगस्त में। उसके पहले एक और परीक्षा हो रही है जो कि मार्च में होगी, वो TRE 3 इसको समझें, और अगस्त में जो परीक्षा होगी वो TRE 4 है।
सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं आया, बच्चों में काफ़ी नाराज़गी है, कई बच्चे उदास भी दिख रहे हैं इसको लेकर, तो क्या माना जाए उनके लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है ये?
बिल्कुल, ये एक तरह से समझ सकते हैं कि TRE 3 जो है एक तरह से उन्हीं दोनों विभागों के लिए जहाँ जहाँ सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं आया है, उन्हीं दोनों विभागों के लिए यह सप्लीमेंट्री एग्जाम समझ सकते हैं।
कट ऑफ को लेकर भी काफ़ी बच्चों के मन में शंकाएं रहती हैं।
वो अनावश्यक है। कट ऑफ पर किसी का नियंत्रण नहीं होता है, किसी एक अभ्यर्थी का नियंत्रण तो बिल्कुल ही नहीं होता है, आयोग का भी कोई नियंत्रण नहीं होता है उसमें। अभ्यर्थी कैसा परफॉर्म करते हैं इन जनरल और साथ में प्रश्न पत्र का क्या स्तर होगा उस पर डिपेंड करेगा ये। तो अभ्यर्थी इस चीज़ पर कट ऑफ का के लिए ज़्यादा चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है, उनको अपना काम करना है, अपनी पढ़ाई करें ठीक से।
एक सवाल लगातार उठ रहा है कि ये जो बहाली तीसरे फेज़ की हो रही है उसमें संभावित जो सीट है उसको लेकर चर्चाएं हो रही हैं, तो क्या रहेगा संभावित सीट?
सीट की सूचना अभी मुझे प्राप्त नहीं हुई है, लेकिन बहुत जल्दी जब प्राप्त हो जाएगी तो मैं निश्चित तौर पर सबको बता दूंगा।
ये माना जाए सर कि होली के पहले परिणाम जारी कर दिया जाएगा, इसलिए कि सात आठ दिनों का वक्त है परीक्षा के परिणाम और होली के बीच।
TRE 2 जो हुआ था वो 7 दिसंबर से प्रारंभ हुआ था और TRE 3 जो है वो 7 मार्च से प्रारंभ हो रहा है। TRE 2 का की परीक्षा फल जो था वो हमारे 22 दिसंबर से स्टार्ट हो गया था आना। मुझे उम्मीद है कि शायद उसी तरीके से इसमें भी आएगा।
तो मार्च के महीने में परीक्षा ली जाएगी और होली के पहले उसका परिणाम जो है वो जारी करने की संभावना जताई जा रही है। वीडियो जर्नलिस्ट अभिषेक के साथ सनी, जी मीडिया, पटना।